सो गुड मॉर्निंग गाइस, और Current Affairs के रिवीजन वाले वीडियो में सबसे पहले हम पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन करेंगे। तो पहला प्रश्न हमारा क्या है, कौन सा राज्य एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक 2020 में सबसे ऊपर रहा, टॉप पे रहा? तो आंसर होगा हरियाणा। फिर है कोविड नाइन्टीन के लिए विकसित की गई कोविड रैप टेक्निक को किसने डेवलप किया? तो आंसर होगा आईआईटी खड़गपुर ने। फिर है एलजी ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो फार्मूला वन रेस ड्राइवर हैं लुइस हैमिल्टन इनका नाम है, ये ब्रिटेन से हैं और मर्सिडीज के ये ड्राइवर हैं। एलजी की बात कर लें तो ये साउथ कोरियन कंपनी है। फिर है भारतीय वायुसेना की पहली महिला अधिकारी का निधन हो गया था अभी, क्या नाम है उनका? विजय लक्ष्मी रमनन उनका नाम है। फिर है किस बैंक ने खुशियों की करें जिम्मेदारी से तैयारी नाम से अपना उत्सव अभियान शुरू किया? तो ये किया था यस बैंक ने। यस बैंक की देखो एमडीसीओ प्रशांत कुमार है, इसकी टैगलाइन होती है एक्सपीरियंस अवर एक्सपर्टाइज और मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। फिर है टाटा कम्युनिकेशन के सीएफओ चीफ फाइनेंस ऑफिसर कौन बने? कबीर अहमद शाकिर। बाकी दिनकर योजना का नाम बदल करके किसान सर्वोदय योजना कर दिया किस राज्य की सरकार ने? गुजरात सरकार ने। तो किसानों को दिन में बिजली प्रदान करने की है ये योजना, दिनकर योजना। और हाँ गाइस, आपकी बैंक एग्जाम प्रीलिम्स की तैयारी को कंप्लीट करने के लिए इस महीने अनअकैडमी फिर से लेकर के आया है ultimate PYQ test series for bank prelims, जो होगा हर ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे एनालिसिस सेशन के साथ बिल्कुल फ्री। तो इस सब्जेक्ट वाइज पीवाईक्यू सीरीज में होंगे रीजनिंग, इंग्लिश और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के टेस्ट और उनका एनालिसिस, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो ये Test Series बिल्कुल फ्री है और आपको आपके एरियाज ऑफ इंप्रूवमेंट जानने में और एग्जाम की तैयारी को पूरा करने में बहुत हेल्प करेगा। तो ये जो Test Series है ये स्टार्ट हो रही है 1 दिसंबर से, तो जरूर से एनरोल करें और अपनी तैयारी को पक्का करें अनअकैडमी के साथ में। और टेस्ट में एनरोल करने के लिए डाउनलोड करें अनअकैडमी का ऐप और एनरोल पर क्लिक करें। देखिए, अगर आप फर्स्ट टाइम अनअकैडमी पर आ रहे हैं तो यूज करें मेरा अनलॉक कोड CRACKEXAM10, एनरोल करें टेस्ट में फॉर फ्री और एक्सपीरियंस करें अनअकैडमी प्लेटफॉर्म को। यही नहीं, अगर आप अनअकैडमी का प्लस सब्सक्रिप्शन लेंगे तो इस कोड से आपको 10% इंस्टेंट डिस्काउंट भी मिलेगा जो ऑलरेडी अप्लाइड होगा। तो अगर अभी तक आपने एनरोल नहीं किया है तो जल्दी से डाउनलोड करें अनअकैडमी ऐप, एनरोल करें और न्यू यूजर्स कोड यूज करना मत भूलिएगा। और जो इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो जितने भी ये फ्री टेस्ट हैं उनको आराम से यूज करिए और अपनी प्रिपरेशन को पक्का करिए। अभी हम बढ़ते हैं आगे।
फिर है पार्ले एग्रो ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया था? तो आंसर होगा प्रियंका चोपड़ा को। तो प्रियंका चोपड़ा को पार्ले एग्रो ने अपने फ्रूट्स बी फिज के लिए अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया था। फिर है पुलिस स्मरणोत्सव, ये दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 21 अक्टूबर को। फिर अगला प्रश्न है, किसे सोलोमन द्वीप में भारतीय उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा सुशील कुमार सिंघल को। बढ़ते हैं आगे। फिर है टाइम मैगजीन की 100 मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पीपल ऑफ 2020 की सूची में शामिल होने वाले एकमात्र भारतीय फिल्म स्टार कौन है? तो आंसर होगा आयुष्मान खुराना। फिर अगला प्रश्न है, नो मास्क नो सर्विस अभियान ये कहाँ पे शुरू हुआ? ये Rajasthan के जोधपुर में शुरू हुआ था। फिर है वर्ल्ड मैरीटाइम डे, विश्व समुद्री दिवस। तो ये इस बार तो हमने 24 सितंबर को मनाया। मैं ऐसे क्यों बोल रहा हूँ इस बार? क्योंकि ये फिक्स्ड डे नहीं होता है, सितंबर का लास्ट वाला थर्सडे होता है, उस दिन हम मनाते हैं ये। और थीम रही थी इस बार इसकी sustainable shipping for a sustainable planet. अब इससे एक और पॉइंट याद रख लो, नेशनल मैरीटाइम डे वो तो हम हर साल 5 अप्रैल को ही मनाते हैं। फिर है एसर इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने? तो आंसर होगा सोनू सूद। ताइवान की कंपनी है ये एसर, जिसके लैपटॉप वगैरह आते हैं ना वो। फिर है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की क्षेत्रीय एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा खुश खुशी चिंदालिया को, गुजरात से हैं ये। और आपको याद होगा इसी तरह से यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की नेशनल गुडविल एम्बेसडर ये कौन है? दिया मिर्जा है। इनका कार्यकाल 2022 तक के लिए अभी बढ़ा भी दिया गया था। फिर है Punjab and Maharashtra cooperative bank का नया प्रशासक किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा के दीक्षित को। इसका हेडक्वार्टर है बैंक का मुंबई में। फिर है लड़ाकू राफेल विमान उड़ाने वाली पहली महिला पायलट बनी शिवांगी सिंह। फिर है मोक्ष कलश योजना 2020 को किस राज्य सरकार ने लॉन्च किया? तो आंसर होगा Rajasthan की सरकार ने। Rajasthan की कैपिटल जयपुर है, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत। फिर है रेल राज्य मंत्री का निधन हो गया, बताइए उनका नाम क्या है? सुरेश अंगड़ी उनका नाम था। फिर है किस राज्य में देश का दूसरा रॉकेट लॉन्च पोर्ट की स्थापना की जाएगी? ये की जाएगी तमिलनाडु में। तमिलनाडु के थूथुकुडी जिले के कुलसेकरपट्टिनम में। पहला, ये तो दूसरा है, पहला वाला कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में, जहाँ से रॉकेट वगैरह लॉन्च किए जाते हैं, उसकी बात हो रही है। बढ़ते हैं आगे। तो चलिए कल के Current Affairs को भी रिवाइज करते हैं। पहला प्रश्न पूछा जा रहा है, ग्लोबल टीचर प्राइज जीतने वाले पहले भारतीय कौन बन गए? तो वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा ये आपके लिए। तो आंसर होगा रंजीत सिंह डिसले। ये महाराष्ट्र में भी एक सरकारी स्कूल में टीचर हैं और पहली बार भारत से किसी शिक्षक को ये अवार्ड मिल रहा है। तो ये नाम याद रखना, रंजीत सिंह डिसले। फिर है फॉर्चून 500 भारतीय कंपनियों की सूची में टॉप पे रही कौन? रिलायंस इंडस्ट्रीज। सेकंड पे आईओसीएल और थर्ड पे ओएनजीसी रही। फिर है टी ट्वेंटी में सबसे ज़्यादा रेटिंग हासिल करने वाले बल्लेबाज कौन बने? डेविड मलान बने। इस इनको रैंकिंग में नाइन हंड्रेड फिफ्टीन अंक हासिल हुए हैं। और इसी के साथ ये टी ट्वेंटी में सबसे ज़्यादा रेटिंग हासिल करने वाले बल्लेबाज बन गए। इंग्लैंड के हैं ये प्लेयर। फिर है फिट इंडिया मूवमेंट का एम्बेसडर किसे बनाया गया? तो आंसर होगा कुलदीप हांडू को। ये जम्मू कश्मीर के पहले द्रोणाचार्य अवार्डी हैं और वुशु कोच हैं ये कुलदीप हांडू, जिनको फिट इंडिया मूवमेंट का एम्बेसडर बनाया गया। फिर है भारतीय नौसेना दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा चार दिसंबर को। और वैसे चार दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय बैंक दिवस भी हम लोगों ने मनाया। नेवल चीफ कौन है हमारे? करमबीर सिंह है। फिर है Stephanie Frappart U E F A Champions League में पुरुष मैच में रेफरी बनने वाली पहली महिला बन गई। किस देश की हैं ये? फ्रांस से हैं स्टेफनी फ्रापर्ट। फिर है किस देश ने बंगाल की दक्षिण पश्चिमी खाड़ी में निर्मित चक्रवात को बुरेवी नाम दिया? मालदीव ने। और इस साल अगर बात करें बंगाल की खाड़ी से, एक तो अम्फान नाम का तूफान आया था जो वहाँ बंगाल की खाड़ी से उठा था, उसको अम्फान नाम थाईलैंड ने दिया था। और निवार नाम का तूफान भी बंगाल की खाड़ी से निकला था, उसको नाम निवार दिया था ईरान ने। और एक निसर्ग नाम का तूफान भी न्यूज़ में था जो अरब सागर से उत्पन्न हुआ था, उसको बांग्लादेश ने निसर्ग नाम दिया था। फिर आठवीं से बारहवीं तक के छात्रों को ऑनलाइन पढ़ाई के लिए मुफ्त टैबलेट देने देने की घोषणा की हरियाणा की सरकार ने। फिर अगला प्रश्न है, आरबीआई ने अभी वित्त वर्ष 2020-21 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितना रहने का अनुमान लगाया? तो आंसर होगा माइनस का 7.5 परसेंट। फिर है किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री जफरुल्लाह जमाली का निधन हो गया? पाकिस्तान के थे ये, पाकिस्तान के पंद्रहवें नंबर के प्रधानमंत्री थे जफरुल्लाह जमाली, इनका भी निधन हो गया। बढ़ते आगे। तो स्टैटिक क्वेश्चंस की बात करेंगे तो पहला प्रश्न है, पाकिस्तान के प्रेसिडेंट का नाम बताइए। आरिफ अलवी उनका नाम है। पाकिस्तान की कैपिटल इस्लामाबाद है, करेंसी है पाकिस्तानी रुपया, प्रधानमंत्री है इमरान खान। वैसे आपको याद होगा पाकिस्तान एयरफोर्स के पहले हिंदू पायलट कौन बने थे, नाम याद रखना राहुल देव। फिर है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे कब मनाया गया? तो आंसर होगा तीन मई को। और अभी जो प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2020 आया था उसमें भारत 142 नंबर पे था, टॉप पे तो नॉर्वे था। और प्रेस यानी कि पत्रकारिता से एक और पॉइंट बताता हूँ आपको। एक भारतीय पत्रकार हैं सिद्धार्थ वरद राजन, इन्हें फ्रीडम ऑफ स्पीच अवार्ड मिला था। फिर है कितने भारतीय पत्रकारों को 2020 का पुलित्जर पुरस्कार मिला? तीन को। तो फोटोग्राफी कैटेगरी में दार यासीन को, मुख्तार खान को और चन्नी आनंद को ये पुरस्कार मिला। ये सारे जो तीनों नाम मैंने आपको बताए ये तीनों जम्मू कश्मीर से हैं। फिर है 2019 का राजीव गांधी खेल सम्मान किसको मिला था? तो ये 2019 का तो पुराना हो गया, दीपा मलिक और बजरंग पूनिया को मिला था।
जो दीपा मलिक थी ये पैरा एथलीट थी, शॉर्ट पुट गेम खेलती थी, लेकिन अभी इन्होंने संन्यास ले लिया क्योंकि पैरालंपिक समिति का इनको अध्यक्ष बना दिया गया था। बाकी हम 2020 का याद रखेंगे। 2020 का जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है, चलो ये प्रश्न आपको बताना है, पाँच खिलाड़ियों को मिला है, वो पाँच खिलाड़ी कौन-कौन से हैं और वो किस खेल से संबंध रखते हैं। फिर अगला प्रश्न देखते हैं, शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? बीजिंग चाइना में है। और बीजिंग चाइना में ही एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का भी हेडक्वार्टर है। 2022 में जो विंटर ओलंपिक्स होंगे आपके यहीं पर होंगे। फिर है the nightingale of India, Bharat की कोकिला किन्हें कहा जाता है? तो आंसर होगा सरोजिनी नायडू को। और सरोजिनी नायडू का जो जन्मदिन होता है 13 फरवरी को, उस दिन हम नेशनल वुमेन्स डे के रूप में मनाते हैं। फिर फिर लेडी विद द लैम्प के नाम से किनको जाना जाता है? फ्लोरेंस नाइटिंगेल को। और इनके जन्मदिन को यानी कि 12 मई को इंटरनेशनल नर्स डे के रूप में मनाते हैं। ब्राजील के प्रेसिडेंट कौन है? जेयर बोल्सनारो हैं। 2020 के रिपब्लिक डे पे हमारे चीफ गेस्ट रहे थे ये। तो ब्राजील की कैपिटल ब्राजीलिया है, करेंसी है ब्राजीलियन रियल। और अभी ब्राजील में भारतीय राजदूत कौन बने थे? सुरेश के रेड्डी बने थे। फिर इराक के नए प्रधानमंत्री का नाम बताइए। मुस्तफ़ा अल कदीमी उनका नाम है। कैपिटल इराक की बगदाद है, करेंसी है इराकी दिनार। ईरान की नई करेंसी क्या होगी? तोमान। और एक तोमान बराबर होंगे दस हजार रियाल। कैपिटल ईरान की तेहरान है, प्रेसिडेंट है हसन रूहानी। बढ़ते आगे डेज की बात करते हैं। वर्ल्ड मिल्क डे यह मनाते हैं एक जून को। और नेशनल मिल्क डे तो आप जानते ही हो, सफेद क्रांति के जनक father of white revolution Verghese Kurien के जन्मदिन को मनाया जाता है, यानी 26 नवंबर को। फिर है विश्व साइकिल दिवस, यह हम 3 जून को मनाते हैं। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे ये हम 5 जून को मनाते हैं और इस बार थीम थी बायोडाइवर्सिटी। फिर है विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस, वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे, ये 7 जून को मनाया जाता है और इसकी थीम इस बार रही थी फूड सेफ्टी एवरीवन्स बिजनेस। फिर है वर्ल्ड ओशियन डे, 8 जून को मनाया हमने, यानी कि विश्व महासागर दिवस। और फिर है वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे, ये हमने 8 जून को मनाया। बाकी विश्व प्रत्यायन दिवस की बात करेंगे, यानी कि वर्ल्ड एक्रेडिटेशन डे, ये हमने 9 जून को मनाया और इसकी थीम रही थी एक्रेडिटेशन इम्प्रूविंग फूड सेफ्टी। फिर है world day against child labour, बाल मजदूरी के खिलाफ विश्व दिवस, ये 12 जून को मनाया और इसकी क्या थीम रही थी? Protect children from child labour now more than ever. बाकी अंतर्राष्ट्रीय रंगहीनता दिवस ये हमने 13 जून को मनाया। इंटरनेशनल एल्बिनिज्म अवेयरनेस डे, जिसकी थीम थी मेड टू शाइन। फिर है विश्व रक्तदाता दिवस, वर्ल्ड ब्लड डोनर डे, ये हमने 14 जून को मनाया।
जिसकी क्या थीम रही? सेफ ब्लड सेव लाइव्स, सुरक्षित रक्त बचाए जीवन। तो गाइज ये था आज का हमारा Current Affairs का रिवीजन वाला वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो तो इसे लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ में इसे शेयर करना मत भूलना। अब कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाइए और देखिए कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पा रहे हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करते हैं। ये रहे क्वेश्चन आपके सामने।